उरई जीले की एक महिला तीचर की इंटीमेट तस्वीर एक मैनेजर के साथ काफी टेजी से वाइरल हो रही है। एक हिंदी वेबसाइट की खबर के अनुसार जिस लर्की की फोटो वाइरल हुई है उसकी शादी 7 जून को होनी है। अब तक जो जानकरी सामने आ रही है उसके अनुसार इस लर्की से मैनेजर ने बदला लेने के लिए इस कर्थूत को अनजाम दिया है। इस घटना की चर्चा अब चारो तरफ है और उसकी तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब बाइरल हो रही है। वहीं इस मामले के बाद उस तीचर की तरफ से अभी तक कोई पुलिस में शिकायप दर्ज नहीं कराई गई है। घटना की जानकारी पुलिस को हुई लेकिन बिना शिकायप के वो आगे कोई कदम नहीं उठा सकते हैं। माना जा रहा है कि दोनों के बीच में काफी समय से अफेर चल रहा था। लेकिन जब लड़की की शादी तै हुई तो इस मैनेजर ने उसकी तस्वीरे वाइरल कर दी। इस मामले पर मैनेजर का कहना है कि यह गलती से हुआ है। बताया जा रहा है कि फोर्तो स्कूल के अंदर की है साथ जून को तीचर की शादी है। इससे पहले ही यह फोर्तो वाइरल होगी। स्कूल की सूत्रों के मुताबिक दोनों का काफी समय से अखेर चल रहा था। आरोपी मैनेजर का कहना है कि उससे ऐसा गलती से हो गया। तीचर की तरफ से अभी तक कोई शिकायत दर्ज नहीं कराई गई है। उरई कोट वाली इंस्पेक्टर आलोक सक्षेना का कहना है उन्हें घटना की जानकारी है। वह तीचर की शिकायत का इंतजार कर रहे हैं।